हलो वीवर्स मैं हूँ अनंद और आपका स्वागत है हमारे चैनल पटना ब्लागर्स पे और हर बार की तरफ फिर से मैं आपको पटना और हमारे बिहार से रिलेटेड एक अच्छी न्यूस दिखाने जा रहा और आज मैं आपको दिखाने जा रहा कि पटना से 100 किलोमेटर की दूरी पे राजगीर में नई फिल्म सिटी बन रही है और जैसे कि आपको मालूम ही है बिहार से हर वर्स जो है वो बहुत सारे जो है वो यूवक यूतियां जो है मुंबई में जाना चाहते हैं और वहां जाकर के फिल्मों में अपना किस्मत आज माना चाहते हैं और जैसे से 100 किलोमेटर की दूरी पे जो है वो एक Film City का निर्मान करेंगे तो चलिए मैं इस Film City के बारे में आपको बताने जा रहा क्या-क्या इसमें होगा और क्या-क्या इसमें खाशेते होंगी तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ ये Film City जो है वो बन रहा है Public Private Partnership Mode में Public Private Partnership Mode में राज़गीर में ये Film City का निर्मान सुरू होने वाला है और साथी यहाँ पे और भी बहुत सारी चीजें available होंगी और मैं आपको बता दूँ इसके लिए बिहार सरकार ने जो है जमीन भी देख रखा है जहां पे इस Film City का जो है निर्मान होगा तो Film City के निर्मान के लिए नीमा गाओं के पास बिहार सरकार ने 20 एकड़ जमीन जो है वो आवंटित कर दिया है और Film City 20 एकड़ जमीन पे जो है वो बनेगी और यहांपे हर वो सुविधा होगी जो की Filmों के निर्मान के लिए काफी होगा और ऐसा जो है बिहार सरकार के कला संस्विति एवं युवा विभाग ने ऐसा कहा है और स्थल का निरिक्षन का कारे भी हो चुका है जमीन अधिग्रहन का भी कारे हो चुका है और Film City का निर्मान जो है इस साल के आंते तक सुरू होने वाला है और उम्मीद है कि अगले दो या तीन सालों में Film City बन करके तैयर हो जाएगी और आसपास होटलों का भी निर्मान किया जाएगा ताकि जो Film City बनने के बाद यहां पे जो Filmों का काम होगा या उस काम में जो लोग बाहर से आएंगे यहां पे उनके रहने की भी वेवस्था हो अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि exactly Film City होता क्या है तो viewers मैं आपको बता दूँ Film City वो जगह होती है जहां पे फिल्मों का निर्मान करने के लिए फिल्मों की सूटिंग करने के लिए सेट लगाया जाता है मतलब कि फिल्मों की सूटिंग के लिए आप सेट लगा सकते हैं उदाहरन के लिए जैसे कि आपने बिग बॉस तो देखा ही होगा तो बिग बॉस का सेट तो आपने देखा होगा इन महलों को देखकर कि आपको लगता होगा वाकई में कोई बड़ा सा शांदार महल है परन्तों मैं आपको पता दूँ है कोई महल नहीं है बलकि ये महलों का सेट लगाया गया था तो ऐसी ही फिल्म स्रिटी का निर्मान हमारे बिहार में भी हो रहा है और यह हमारे बिहार के लोग के लिए बहुत बड़े गौरों की बात है हाँ तो वीवर्स मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा ये जो है वीडियो काफी अच्छा लगा और मुझे उम्मीद है कि अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छे लगी होगी तो आप इसको लाइक करना नहीं भूलेंगे और हाँ प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही यूँ ही नए नए वीडियो बिहार और पटना से रिलेटेड लेते आएंगे